हेलो दोस्तों तो कैसे हैं आप सब? आज मैं आपको अपने एक और परसिमन के बगीचे का टूर करवाना चाहता हूँ। तो दोस्तों, <clears throat> ये ऊपर वाले प्लॉट के साथ ही नीचे प्लॉट है एक। तो इसमें दोस्तों पहले जो था हमारे पास गंधारी अनार का एक बगीचा था, जैसा कि आप देख सकते हैं, इसमें अभी भी कुछ पेड़ सरवाइव कर रहे हैं। तो बीमारी लगने के कारण हमने क्या किया था कि जो अनार की लाइन के बीच में जगह बची हुई थी तो हमने उसमें ऑलरेडी परसिमन के प्लांट लगा रखे हैं। तो दिस तो आप देख सकते हैं कि ये वाले प्लांट हो चुके हैं पूरे दो साल के। तो इनकी कटिंग भी हो चुकी है। तो दोस्तों, जो ये वाला प्लॉट है हमारा, ये वाला प्लॉट है हमारा लगभग डेढ़ बीघे का। डेढ़ बीघे का प्लॉट है और इसमें हमने थोड़ा डिस्टेंस ज़्यादा रखा है। इसमें जो प्लांट टू प्लांट का डिस्टेंस है वो है लगभग 12 फीट और जो कॉलम्स का डिस्टेंस है वो है लगभग 15 से 16 फीट। इस प्लांट जो ये वाला प्लांट है और ये वाला प्लांट है, इसके बीच का जो डिस्टेंस है वो है लगभग 16 फीट और इस प्लांट और इस प्लांट के बीच का डिस्टेंस है 12 फीट। <clears throat> तो दोस्तों, ये भी हमारी एडवांस थिंकिंग के जो हमारा कॉन्सेप्ट है वो करके हमने लगा रखा है पहले ही, क्योंकि थरास में जो हमारा एरिया है वो थरास है। तो यहाँ पे ना जो अनार था वो बहुत ज़्यादा अच्छा था पहले, लेकिन अब बीमारियाँ इतनी ज़्यादा लग रही है कि हेल्दी पेड़ भी एकदम से सूख रहा है। तो जैसे कि आप इस प्लांट को देख सकते हैं, ये वाला अनार का पेड़ है लगभग सतारह अठारह साल का। ये सारे पेड़ सतारह अठारह साल के हैं। तो यहाँ से देख सकते हैं आपकी बहुत से पेड़ सूख गए हैं और हमने जो परसिमन है वो ऑलरेडी लगा रखी है। चार पाँच साल में अगर ये सारे प्लांट सूख भी जाते हैं तो हमें एक चार पाँच साल का परसिमन का बगीचा जो है वो तैयार मिलेगा। तो आप देख सकते हैं हमारा परसिमन के दो साल के पौधे। <clears throat> अभी इन पौधों में उतनी ग्रोथ नहीं हुई है क्योंकि इनको थोड़ा सनलाइट जो है कम मिल रहा था इन बड़े पेड़ों की वजह से। तो कोई बात नहीं, फिर भी चार पाँच साल में लगभग तैयार ही हो जाएंगे ये प्लांट। तो ये है हमारा एक और परसिमन का ब्लॉक, जिसका टूर मैंने आपको अभी तक करवाया नहीं था।
तो आप देख सकते हैं कि कुछ पेड़ों में काफ़ी अच्छी ग्रोथ हुई है। ये प्लांट है मतलब इसको लगा के हो गए हैं दो साल पूरे। इस दिसंबर में इसको दो साल पूरे हो चुके हैं। अब ये 2024 में तीसरी साल में है। तो लगभग 2026 तक ये ये वाला भी हमारा पूरा तैयार हो जाएगा। तो आजकल बारिश आ नहीं रही थी तो पानी की कमी की वजह से हमने क्या किया है कि एक्चुअली हमने खुद से बोरिंग करवाई हुई है। तो इस प्लॉट को इरिगेशन करने में हमें लगभग पूरे तीन दिन लगे, क्योंकि हमने इसको प्लांट टू प्लांट नहीं किया है। पूरा जो खेत है, पूरे खेत में ही पानी लगाया है। तो इस साल बारिश ना होने की वजह से सारे काम फ़िलहाल रुके हुए हैं। अभी हमने इसके तौलिए भी नहीं करवाए हैं, क्योंकि हमने इस वाले प्लॉट में भी हलाई करवानी है, क्योंकि घास जो है बहुत ज़्यादा निकल गया है। तो देख सकते हैं आप, ये वाला प्लांट काफ़ी अच्छी ग्रोथ में आ गया है। तो ये है हमारे पास कुछ मदर प्लांट्स जापानी के, जो हमें काफ़ी अच्छा फ्रूट देते हैं। ये प्लांट हमारे दादाजी ने लगाए थे। ये लगभग चौदह पंद्रह साल का प्लांट होगा। ये कलम करके लगाया था, प्लांट नहीं लगाया था। अमलूक के ऊपर परसिमन की कलम की थी। तो अब हम हमारी जितनी भी लगभग प्लॉट हैं जहाँ अनार था, उनको कन्वर्ट कर रहे हैं अब परसिमन में। अभी लगभग हमारे पास परसिमन के हो गए हैं लगभग पाँच एक सौ पेड़ हो गए हैं शायद। तो अभी एक और है, तीन बीघे का खाली खेत है, उधर पल्लम था पहले। तो अभी हम प्लानिंग कर रहे हैं कि इसी साल मतलब इसी महीने उसमें भी हम परसिमन लगा देंगे। तो उसका भी मैं आपको पूरा प्रोसीजर बताऊंगा कि कैसे हमने उसमें परसिमन लगाएंगे। ये दो पेड़ इस साल सूखे हुए हैं, ये वाला पेड़ और ये वाला पेड़। तो इस यहाँ पे हमने ऑलरेडी लगा रखा है, तो अब इसके बीच में यहाँ पे एक प्लांट और लगाएंगे। तो ठीक है दोस्तों, कैसे लगी आपको वीडियो? लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल के साथ बने रहिए बागवानी से संबंधित सभी जानकारी के लिए। धन्यवाद।